हेलो गाइस, आप सभी को छठ पूजा की हार्दिक शुभकामनाएँ। दोस्तों, हम जैसे कि आप जानते हैं कि दो सालों से छठ पूजा के लिए परमिशन नहीं मिल रही थी, लेकिन अब मिल चुकी है तो लोग बहुत धूमधाम से ये फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो हम भी अपने घर के पास गए थे तो हमने वहाँ पे देखा तो काफ़ी भीड़ थी। तो हमने जानने की कोशिश की कि पूजा मतलब कैसे होती है और क्या किया जाता है। तो हमें कुछ बातें बताई तो मैं वो आपको बताती हूँ। बेसिकली ये सूर्य उपासना का पर्व है जो कि कार्तिक महीने की चतुर्थी से सप्तमी तिथि तक मनाया जाता है और सूर्य जो तो षष्ठी व्रत होने के कारण ही इसे छठ कहा जाता है। मान्यता ये है कि छठ देवी सूर्य देवी की बहन है और उन्हीं को प्रसन्न करने के लिए भगवान सूर्य की आराधना की जाती है। जो पर्व का प्रारंभ है वो नहाए खाए से होता है। जिस दिन व्रती स्नान कर अरवा चावल, चना दाल और कद्दू की सब्जी का भोजन करते हैं। नहाए खाए के दूसरे दिन यानी कार्तिक शुक्ल पक्ष पंचमी के दिन दिन भर व्रती उपवास कर शाम में रोटी और गुड़ से बनी खीर का प्रसाद ग्रहण करते हैं। इसी पूजा को खरना कहा जाता है। इसके अगले दिन कार्तिक शुक्ल पक्ष षष्ठी तिथि को उपवास रखकर शाम को व्रतिया टोकरी में ठेकुआ, फल, ईख समेत अन्य प्रसाद लेकर नदी, तालाब या अन्य जलाशयों में जाकर अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ्य दिया जाता है। इसके अगले दिन यानी सप्तमी तिथि को सुबह उदीयमान सूर्य को अर्घ्य अर्पित करके व्रत तोड़ा जाता है। तो ये थी छठ पूजा से रिलेटेड कुछ बातें। होप फ्रेंड्स आपको पसंद आई होगी और आप सभी को छठी मैया की हार्दिक शुभकामनाएं। जय हो छठी मैया की।